Hello friends, HSSC TRICKS YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे English के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो htet prt 2023 के एग्जाम में पूछे गए थे। दोस्तों वीडियो की शुरुआत करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को देखने के बाद आप लाइक ज़रूर करें वीडियो को अगर आपको अच्छी लगे तो, और कमेंट बॉक्स में बताना आपको वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखिए, choose the correct option to fill in the blank. He dash sleep after reading at least 20 pages every night when he lived in hostel. देखिए यहाँ पे when he lived in hostel, जब वो हॉस्टल में रहता था तो उस समय की एक घटना को यहाँ पे उसने डिस्क्राइब करा है। तो जब वो हॉस्टल में रहता था, ये क्या बताना चाह रहा है कि वो 20 पेजेस पढ़कर एवरी नाइट वो क्या करता था, सो जाता था। तो ऐसी अगर घटना है तो आपको ये मिलेगी पास्ट में। अब आप देखिए यहाँ पे विल जो है वो फ्यूचर में यूज़ होता है, माइट जो है ये देखिए यहाँ पे पास्ट में यूज़ होता है, शैल फ्यूचर में यूज़ होता है, यानी कि वुड या माइट में से कोई एक होगा। बात आती है माइट की, तो मे और माइट दोस्तों ये है संभावनात्मक दोनों शब्द। संभावनाएं यहाँ से व्यक्त की जाती है कि आज बारिश हो सकती है, ज़्यादा संभावना दर्शाने के लिए मे, कम संभावना दर्शाने के लिए माइट। और यहाँ पे देखिए रह गया दूसरा कौन सा, वुड। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों would. He would sleep after reading at least 20 pages every night. यहाँ पे, अ, पास्ट की जो, अ, सिंपल की घटना होती है ना, पास्ट सिंपल की घटना, उसको वुड के साथ दर्शाया गया है, क्योंकि we, would जो है वो विल की सेकंड फॉर्म होती है और सेकंड फॉर्म यहाँ पे, अ, वर्ब की सेकंड फॉर्म का यहाँ पे यूज़ किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, choose the correct option to fill in the blank. तो ब्लैंक में आपने देखना है, देखिए you are dash among criminals. Criminals यानी कि क्रिमिनल है बहुत सारे, और अमंग कहाँ पे यूज होता है, बिटवीन। और अमंग का आपको पता होगा कि बिटवीन का यूज़ होता है जब दो चीज़ों की बात होती है, तो दो में से अगर एक बताना है तो बिटवीन। अभी यहाँ पे देखिए अमंग का यूज़ होता है जब मोर देन टू की बात होती है। अब मोर देन टू है, इसका मतलब कि सुपरलेटिव डिग्री का हम यूज़ करेंगे, सुपरलेटिव डिग्री, क्योंकि आपको पता है कि पॉजिटिव डिग्री तो तब यूज़ करते हैं जब कोई कंपैरिजन नहीं होता, और कंपैरेटिव डिग्री तब यूज़ करते हैं जब दो के बीच में कंपैरिजन होता है। अगर यहाँ पे बिटवीन होता तो हमें पता होता कि दो के बीच में कंपैरिजन हो रहा है, तो हम क्या यूज़ करते, बिटवीन है और यहाँ पर यूज़ करते मीनर, मीन, मीनर, मीनेस्ट, तो मीनर यूज़ करते। लेकिन यहाँ पे तो अमंग यूज़ हो रहा है। अमंग का मतलब क्या है, मोर देन टू के बीच में यहाँ पे कंपैरिजन हो रहा है, तो वो बता रहा है कि दो से ज़्यादा क्रिमिनल है, और ये जो जिसको बोल रहा है ना यू, कि तुम सभी क्रिमिनल्स में से सबसे ज़्यादा, अ, क्या हो, म-, अ, मीनेस्ट हो। मीन क्या होता है, मीन का मतलब होता है, अ, बचकाना। तो वो सबसे ज़्यादा बचकाना कौन है, जिसको ये बोल रहा है कि तुम सभी क्रिमिनल में से सबसे ज़्यादा बचकाने या सबसे ज़्यादा कमीने हो, तो ऐसी सेंस जाएगी मीनेस्ट। तो राइट आंसर होगा सेकंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, choose the correct one word substitution. A disease that spreads over a large area, एक लार्ज एरिया में फैलने वाला डिसीज कहलाता है एपिडेमिक। जर्मीसाइड नहीं है, इसने जर्मीसाइड पे निशान लगाया, जर्मीसाइड नहीं होता, जर्मीसाइड होता है जर्म्स को मारने वाली दवाई जो होती है उसको जर्मीसाइड बोल देते हैं। आपको बताना है कि एफिमिनेट का क्या मतलब होता है, और इलिसिट का मतलब तो आपको पता है कि इलिसिट अनपढ़ को बोलते हैं, एफिमिनेट आपने बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, choose the correct preposition for the blanks. He has been living dash Calcutta dash last 3 years. देखिए यहाँ पे लास्ट 3 ईयर्स की बात हो रही है। जब भी लास्ट 3 ईयर्स की बात हो रही है तो इसका मतलब 3 ईयर्स क्या है, ड्यूरेशन ऑफ टाइम है, ड्यूरेशन ऑफ टाइम। जब भी बात आती है ड्यूरेशन ऑफ टाइम की तो हम यूज़ करते हैं फॉर का। जब भी बात आती है पॉइंट ऑफ टाइम तो हम यूज़ करते हैं सिंस का। पॉइंट ऑफ टाइम कैसे, अगर ये बोल देता कि लास्ट 3 इयर्स की जगह बोल देता कि 2017 से, तो हम लगाते हैं यहाँ पे क्या, सिंस का यूज़ करते हैं। अब इसने बोला last 3 year, duration of time है तो ड्यूरेशन ऑफ टाइम के लिए 4 का यूज़ किया जाता है, तो यहाँ पे 4 का यूज़ होगा। और क-, कैलकाटा में है तो इन कैलकाटा, अगर कैलकाटा के अंदर कोई पर्टिकुलर जगह होती तो वहाँ पे हम लगाते फिर एट। जैसे मान लीजिए कैलकाटा के अंदर कोई जगह है रामनगर, तो वो बोलता क्या कि he has been living at Ramnagar in Calcutta for last 3 years. और लास्ट 3 ईयर्स की जगह अगर होता 2017 या 2020 तो फिर क्या आता, सिंस 2017 या 2020 ऐसे करके आता। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा, सेकंड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, choose the correct option for the underlined word. She is likely to come today. वह आज आने वाली है या आ सकती है। Is likely to का मतलब क्या है कि उसकी संभावना है आने की आज। तो ऐसे में ये एक संभावना किसकी है, उसके आने की। आने की मतलब वर्ब को ये अप्रोच कर रहा है, ये वर्ड जो है ये वर्ब को अप्रोच करता है, वर्ब की विशेषता है, इसलिए इसको बोलेंगे एडवर्ब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, I met mister Shah at dash US airport, at the US airport. जब वो बा-, बात कर रहा है ना कि मैं उससे मिला था यूएस एयरपोर्ट पर, तो ये होगी स्पेसिफिक चीज़। स्पेसिफिक जो चीज़ होती है ना कि वहाँ पे, अ, जो चीज़ पहले हो चुकी है, यानी कि इस एयरपोर्ट में वो मिले है, तो वो चीज़ स्पेसिफिक हो गई, तो द का यूज़ हम यहाँ पे करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the antonym of adversity is. Adversity यानी कि, अ, बदतर हालात, एडवर्सिटी बोलते हैं, और उसका उल्टा होता है प्रोस्पेरिटी। 52 का सेकंड करेक्ट होगा। यहाँ पे देखिए जो द का यूज़ है, यूएस, यूएस का मतलब क्या होता है, यूनाइटेड स्टेट भी होता है। यहाँ पे ये भी लॉजिक हो सकता है, यूनाइटेड स्टेट है अगर ये मान लीजिए यूनाइटेड स्टेट एयरपोर्ट पे वो मिले, तो यूनाइटेड स्टेट क्या है, कई सारे, अ, आइलैंड या कई सारे देशों का समूह होता है। जैसे वेस्ट इंडीज़ है, वेस्ट इंडीज़, वैसे किसी भी कंट्री के सामने द हम यूज़ नहीं करते कि द चाइना, द ऑस्ट्रेलिया, ऐसे यूज़ नहीं करते हम। हम किसके आगे यूज़ करते हैं, द यूनाइटेड स्टेट, इसके आगे यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत सारे देशों का समूह होता है। द वेस्ट इंडीज़ यूज़ कर सकते हैं। अगर कंट्री के आगे नाम लगाना, द लगाना है तो हम कैसे लगा सकते हैं, देखिए इंडिया है, इंडिया हम ऐसे ही लिखते हैं, द नहीं लगाते। लेकिन अगर द लगाना है तो क-, कई बार आपने देखा देखा होगा ऐसे कि द इंडिया ऑफ 1947, 1947 का भारत, तो ये एक स्पेसिफिक भारत की बात कर रहा है, जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की क्या दशा थी उस चीज़ को दर्शा रहा है, तो हम इसके आगे द लगा सकते हैं। अदरवाइज कंट्रीज़ के आगे द नहीं लगता। कई जैसे यहाँ पे समूह है उसके आगे हम द लगा सकते हैं, वेस्ट इंडीज़ है ये भी आइलैंड्स का समूह होता है तो इसके आगे भी द लगा सकते हैं, लेकिन आमतौर पर अकेले अकेले कंट्री के आगे द नहीं लगता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, choose the correct option to fill in the blank. You will fail dash you work very hard. अगर तुम हार्ड वर्क नहीं करोगे तो फेल हो जाओगे। इसका मतलब क्या है कि अनलेस, अनलेस यहाँ पे आएगा। ये कंडीशनल सेंटेंस होते हैं, कंडीशनल सेंटेंस आपको जरूर कर लेने एक बार। प्रिंस टू पैरामाउंट बुक से अगर आप, अ, कर, कर लेते हो तो बेस्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the word pious means, pious means होता है रिलीजियस एंड मॉरल, तो वोकैब का क्वेश्चन है। नेक्स्ट देख लेते हैं, the synonym of filthy, filthy क्या होता है, डर्टी सिनोनिम होता है, सिनोनिम यानी कि जिसका सेम, अ, मीनिंग होगा। Choose the correct sentence, he break her heart by turning down her proposal. उसने उसका दिल तोड़ दिया, तो ब्रेक तो क्या है, वर्ड, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, यानी कि ये प्रेजेंट सिंपल को दर्शाएगा जबकि घटना पास्ट की है। ही ब्रेक्ड, ब्रेक का ब्रेक्ड नहीं होता, ही हैज़ ब्रेक्ड भी नहीं होता, ही ब्रोक हर हार्ट, तो फोर्थ इसका करेक्ट होगा क्योंकि ब्रेक ब्रोक ब्रोकन होता है। वर्ब की सेकंड फॉर्म अगर पास्ट में, पास्ट सिंपल में हमें कोई सेंटेंस लिखना है तो वर्ब की सेकंड फॉर्म, और वर्ब की सेकंड फॉर्म होती है ब्रोक, यहाँ पे ब्रेक की ब्रोक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, The idiom to pay off old scores, यानी कि पुराने कुछ बही खाते में कुछ लिखा हुआ है उसको आ, वो क्या करना है, उसको उसको पे करना है, यानी कि उसका बदला लेना है एक प्रकार से। टू हैव रिवेंज, उसने अपने खाते में कोई चीज़ लिख ली जैसे कि भाई ये मेरे को ये चीज़ बाद में करनी है, तो वो क्या होता है टू हैव रिवेंज, यानी कि उसको बाद में उससे बदला लिया। कई बार होता है ना कि गुस्से को इस टाइम पे पी जाओ, बाद में फिर उत्तर देना। अगर आप अभी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, htet की तैयारी कर रहे हो या सीईटी की तैयारी कर रहे हो या जेबीटी की तैयारी कर रहे हो, और आपको अभी कोई बोल रहा है कि आपसे कुछ नहीं होगा, आप तो ऐसे ही पढ़ रहे हो किताबें, लेकिन आपने क्या करना है, अभी क्रोध को उसको पी जाना है, अभी जवाब नहीं देना, आप मेहनत करो और जब आपका सिलेक्शन होगा तो उससे आप जवाब दोगे ना, तो उस टाइम आप क्या बोल सकते हो, तो ये आपका जो ईडियम है ये आपके ऊपर फिट बैठेगा, to pay off old scores. फिर जिसने बोला था ना कि आपसे कुछ नहीं होगा, आप उसको ये बोल सकते हो और आप उसको बोल सकते हो कि देखो अभी मेरी कामयाबी ने शोर मचा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, choose the correct option to fill in the blank. He dash his sister more than anyone else. He love, is loving, was loving, loves. यहाँ पे सेंटेंस देखिए क्या बन सकता है। He loves लेके चलते हैं, he loves his sister more than anyone else. वह किसी और से ज़्यादा, मतलब इतना कोई भी अपनी सिस्टर से प्यार नहीं करता होगा जितना वह अपनी सिस्टर से प्यार करता है, ये सेंस है। तो करता है मतलब प्रेजेंट सिंपल, और प्रेजेंट सिंपल में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है, और ही क्योंकि यहाँ पे क्या है third person, third person singular है, तो थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ दोस्तों जो प्रोनाउन होता है ना थर्ड पर्सन सिंगुलर, उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है, प्लस एस या ई एस उसके साथ लगाना पड़ता है। तो लव के साथ एस लगेगा तो लव्स बन जाएगा, तो राइट आंसर होगा फोर्थ वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, choose the correct option. Misanthrope, दोस्तों मिसेंथ्रोप का मतलब होता है वन who hates Mankind, यानी कि मानवता से नफरत करने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, choose the correct tense form. Look, देखो, here dash the director of the drama, had come, have come, come या कम्स। अभी देखिए यहाँ पे उसने कहा है कि देखो ड्रामे का जो डायरेक्टर है वो आ रहा है, यानी कि या वह आता है। तो देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूस या तो टेंस या यहाँ पे यूज़ होता कि ड्रामे का जो डायरेक्टर वो आ रहा है, तो कंटिन्यूस के तो सेंस कहाँ पे किसी भी ऑप्शन में कंटिन्यूस की सेंस नहीं बन रही, यानी कि उसमें क्या है प्रेजेंट सिंपल हो सकता है कि वह आता है। तो आते है के लिए the director क्या हो गया यहाँ पे थर्ड पर्सन हो गया, तो कम्स का यूज़ होगा यहाँ पे, हैड कम नहीं होगा, हैड कम होता तो क्या हो जाता, come came come, had plus verb की थर्ड फॉर्म, ये हो जाता पास्ट परफेक्ट। तो पास्ट की तो बात नहीं है, प्रेजेंट की बात है। अब यहाँ पे प्रेजेंट देखिए, हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, यहाँ पे थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन के साथ हैव का यूज़ नहीं होगा। और कम जो है थर्ड पर्सन के साथ कम का भी यूज़ नहीं होता, कम्स का एस या ई एस लगेगा। अभी बताया मैंने कि थर्ड पर्सन सिंगुलर जो होता है उसके साथ एस का एस या ई एस का यूज़ होता है, तो वर्ब प्लस एस या ई एस का यूज़ कहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे, तो फोर्थ जो है वो करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ऐसे अगर आपके रूल्स अगर आपको आते हैं English के तो तभी आप ग्रामर को कर पाते हो। देखिए English को बोलना, English की स्पीकिंग और English के जो क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में है उनको करना दोस्तों अलग अलग चीज़ है। स्पीकिंग में हम कई बार ग्रामर का यूज़ ना भी करें तो कोई दिक्कत नहीं है, ग्रामेटिकल एरर उसमें चल जाते हैं स्पीकिंग में, बल्कि जो हमारी कंपटीशन की English होती है ना उसमें ग्रामेटिकल एरर नहीं चलते। तो ग्रामर के रूल्स आपको अगर आते हैं, बोलना आता नहीं आता कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको रूल के साथ आप क्वेश्चंस को क्या कर सकते हो, सोल्व कर सकते हो। जैसे अभी मैंने किया, ऐसे आपको अंदाज़ा लगाना पड़ेगा कि सेंस क्या बन रही है और थर्ड पर्सन है तो इसमें से कौन कौन से ऑप्शन नेगलेक्ट हो सकते हैं और कौन सा करेक्ट हो सकता है। तो दोस्तों ये थे English के 15 क्वेश्चंस htet prt 2015 के। और जेबीटी के एग्ज़ाम के बाद दोस्तों हम htet की जो टीजीटी और पीजीटी के जितना भी कॉमन पोर्शन है जो HSSC के सब्जेक्ट होते हैं ना, English हो जाए या मैथमेटिक्स हो जाए, हरियाणा जीके हो जाए, रीजनिंग हो जाए, तो हम उन सभी टॉपिक्स को क्या करेंगे, कवर करेंगे फ्रेंड्स। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, कोई भी क्वेरी है तो वहाँ पे सोल्व हो जाएगी आपकी। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.